ओम शांति। आज की मुरली में बाबा ने कहा, एक ओम शांति शब्द सारा ज्ञान बुद्धि में ले आता है। मैं आत्मा हूँ, मेरा स्वधर्म शांति है, मेरा घर शांति धाम है। फिर बाबा ने कहा जब शांति धाम याद आता है तो बाप भी याद आ जाता है, क्योंकि बाप भी वहीं का रहवासी है। तो मेरा बाप कौन है? निराकार शिव जो शांति के सागर है। फिर बाबा ने कहा जब बाप याद आता तो वर्षा याद आता, तो वर्षा क्या है? स्वर्ग। तो बाबा ने कहा देखो एक ओम शांति शब्द सारा ज्ञान बुद्धि में ले आता है। फिर बाबा ने कहा जब स्वर्ग याद आता है तो पूरा चक्र भी याद आता है। फिर चक्र को भी बाबा ने दो शब्दों में कहा, पतित दुनिया, पावन दुनिया, न निर्विकारी दुनिया, विकारी दुनिया, राम राज्य, रावण राज्य, ब्रह्मा का दिन, ब्रह्मा की रात, पवित्र दुनिया, अपवित्र दुनिया। तो इस तरह से बाबा ने कहा देखो ये शब्द जो हैं सारा छोटे-छोटे शब्द हैं, लेकिन सारा ज्ञान इन शब्दों में समाया हुआ है। फिर बाबा ने कहा देखो आत्मा जो है वो पाप आत्मा कैसे बनती है? जैसे पवित्र और अपवित्र दुनिया किस आधार पर है? आत्मा के आधार पर ही है। तो बाबा ने कहा आत्मा पाप आत्मा या अपवित्र कैसे बनती है? जब पाप कर्म करती है। तो बाबा ने कहा पाप कौन कराता है? ये पांच विकार पाप कर्म कराते हैं। और उसमें भी बाबा ने कहा मुख्य है काम विकार। इसलिए बाबा कहता है जब तुम काम पर जीत पहनोगे तभी तुम जगत जीत बन सकते हो। तो बाबा ने कहा इस बात की तुम्हें कितनी खुशी होनी चाहिए कि हम नई दुनिया के मालिक बन रहे हैं। अब नई दुनिया है तो उससे पहले पुरानी दुनिया खत्म होगी। तो बाबा ने कहा देखो दुनिया में भी ये लॉ है कि जो चीज़ काम की नहीं होती है, जैसे गार्बेज है, जो भी खराब चीज़ होती है, उसको क्या करते हैं? उसको आग में जला देते हैं। तो उसी तरह से बाबा ने कहा कि आप जो भी इन आँखों से देख रहे हैं ये सब जल जाएगा, अग्नि में खत्म हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। क्या बचेगा? आत्मा। क्योंकि आत्मा तो कभी मरती नहीं, आत्मा तो कभी जलती नहीं है। तो बाबा ने कहा देखो ये शरीर जो है वो पांच तत्वों का बना हुआ है, ये सारी दुनिया ही पांच तत्वों की बनी हुई है जो अग्नि में जल जाएगी, लेकिन आत्मा तो अजर अमर अविनाशी है। तो आत्मा कभी जलती नहीं है। लेकिन बाबा ने कहा हाँ आत्मा पाप आत्मा और पुण्य आत्मा बनती है।
फिर बाबा ने कहा देखो पांडव कौरव कहते हैं तो यहाँ पर क्या है? बाबा ने कहा ये ईश्वरीय गवर्नमेंट है, ये गवर्नमेंट गुप्त है, ये गुप्त रीति से क्या कार्य कर रही है? तो बाबा ने कहा पतित से पावन बना रही है, है ना, पतित आत्माओं को पावन बनाने का ये कार्य कर रही है। तो बाबा ने कहा देखो तुम्हारा बाप का क्या धंधा है कि पतितों को पावन बनाना। तो उसी तरह से बाबा ने कहा बाप कहता है आपका भी क्या धंधा है, हम बच्चों का भी क्या धंधा है कि पतित आत्माओं को पावन बनाना। फिर बाबा ने कहा देखो शिव बाबा है ना कितने समझदार है, ज्ञान के सागर है ना बाबा, तो बाबा से समझदार तो दुनिया में कोई नहीं है। तो बाबा ने कहा देखो दुनिया में कितना शिव को याद करते हैं, शिव काशी पर जाते हैं, है ना, शिव काशी शिव काशी करते हैं, है ना। लेकिन बाबा ने कहा किसी को भी पूरा ज्ञान नहीं है कि शिव कौन है, क्या करते हैं, है ना। उसी तरह से बाबा ने कहा देवताओं को भी जाते हैं, लेकिन इन देवताओं को ये देवता किसने बनाया, कब बनाया, कैसे बनाया, इस बारे में किसी को भी कोई ज्ञान नहीं है। फिर बाबा ने कहा देखो हंस और बगलों को याद किया, तो बाबा ने कहा हंस भी होते हैं बगले भी होते हैं। हंस सुख देते हैं, बगले क्या करते हैं, दुख देते हैं, है ना, बगले माना असुर। फिर बाबा ने कहा यहाँ सेंटर पर भी ऐसा होता है, सेवा केंद्र पर भी कई बगले आ जाते हैं, वो हैं तो विकारी, लेकिन बाबा ने बगला किसको कहा कि बाबा ने कहा कि झूठ बोलते हैं, उनसे पूछो कि तुम पवित्र रहते हो, तो बाबा ने, बाबा कहते हैं झूठ बोलते हैं कि हाँ हम रहते हैं। तो बाबा ने कहा कि ये तो झूठी माया, झूठी काया, झूठा सब संसार है। तो जो झूठ बोलते हैं बाबा ने कहा बाबा की नज़र में वो थर्ड ग्रेड है। फिर बाबा ने कहा देखो आपको पवित्रता का पूरा सबूत देना है, है ना, तो क्योंकि दुनिया में तो मनुष्य नहीं मानते हैं ये बात, वो सोचते हैं ये असंभव है इकट्ठे रहकर और पवित्र रहें, वो असंभव समझते हैं। तो बाबा ने कहा बाबा देखता है कई बच्चे इस बात को पूरी रीति समझा भी नहीं पाते हैं, क्यों? क्योंकि योग बल की कमी है। बाबा ने कहा आपको तो बोलना चाहिए कि स्वयं यहाँ पर हमको भगवान पढ़ाते हैं और अगर हम पवित्र रहते हैं तो पवित्र रहने से हमको 21 जन्मों की बादशाही मिलती है, बहुत बड़ी लॉटरी है, तो हमें तो इसमें बहुत खुशी है पवित्र रहने में। तो बाबा ने कहा इस तरह से आपको समझाना चाहिए। फिर उसके बाद बाबा ने कहा कई दुनिया में मनुष्य समझते हैं दो दुनियाएं हैं, तो बाबा ने कहा वो भी क्लियर करो कि एक है वही दुनिया एक ही है, वही नई से पुरानी होती है। जैसे छोटा बच्चा है फिर बूढ़ा होता है, ऐसा थोड़ा ना छोटा बच्चा अलग है, बूढ़ा जब हो गया वो अलग है, है तो दोनों एक ही। तो बाबा ने कहा ये माथा मारना पड़ता है समझाने के लिए।
फिर बाबा ने कहा देखो ज्ञान भक्ति और वैराग कहते हैं। ज्ञान आधा कल्प चलता है, भक्ति आधा कल्प चलती है, फिर आता है वैराग। तो वैराग क्या आता है कि अब इस पुरानी दुनिया को छोड़, ये जो हमने देह रूपी वस्त्र पहने हैं इनको छोड़ हम अब वापस अपने घर जाएं। तो वैराग आता है। किससे वैराग आता है? इस पुरानी दुनिया से, है ना। फिर बाबा ने कहा देखो ब्रह्मा द्वारा स्थापना होती है, लेकिन क्रिएटर तो शिव बाबा है, है ना। शिव बाबा को क्रिएटर कहा जाता है। तो बाबा ने कहा जब क्रिएटर शब्द आता है तो बाबा आत्माओं को तो क्रिएट नहीं करते हैं। बाबा ने कहा आत्मा तो अनादि है, आत्मा भी अनादि है, परमात्मा भी अनादि है, और ये ड्रामा जो है ये भी अनादि है। तो बाबा ने कहा फिर बाबा क्या क्रिएट करते हैं, जिसको बाबा कई बार कहता है कि मैं पुरानी दुनिया को नई दुनिया बनाता हूँ, करेक्टर सुधारता हूँ, पतित से पावन बनाता हूँ। जो आत्माएं पतित बन गई हैं उन आत्माओं को बाबा पावन बनाते हैं। फिर बाबा ने कहा कि यहाँ पर क्यों आते हैं ना, बाबा के घर मुरली सुनते हैं, यहाँ क्यों आते हैं ना, अपने करेक्टर सुधारने के लिए आते हैं। तो बाबा ने कहा बाबा कई बार क्या देखता है कि करेक्टर सुधारते सुधारते क्या होता है ना, गिर जाते हैं। गिर जाते हैं तो सुधरने की बजाय और ही बिगड़ जाते हैं। तो बाबा ने कहा ज़्यादा ही बिगड़ जाते हैं, पता नहीं पड़ता है ना कि बाहर जाते हैं तब पता चलता है। आश्चर्य व सुनंती कथंती और भगंती हो जाते हैं। बाबा ने कहा इंद्रप्रस्थ में भी गायन है। तो बाबा ने कहा हटगुट टूट जाते हैं, माया किसी को गिराने में देरी नहीं लगाती है, क्योंकि माया भी बड़ी गुप्त है ना, तो पता नहीं चलता है। तो लेकिन बाबा ने कहा कि गिर जाते हैं, हटगुड़ टूट जाते हैं। बाबा ने कहा इस समय तुम्हारी बुद्धि कितनी पलटती है, फिर भी माया धोखा दे देती है। तो बाबा ने कहा ही कोई ना कोई इच्छा के रूप में ही माया आ जाती है, यहाँ तो इच्छा मात्रम अविद्या बनना है। तो बाबा क्या देखता है कि बाबा ने कहा बड़े बड़े महारथी भी माया के धोखे में आ जाते हैं, तो वो, वो दिल पर तो नहीं चढ़ सकते। तो बाबा ने कहा देखो ये दुनिया कितनी डर्टी हो गई है, रावण राज्य है ना, यहाँ पर महान पाप आत्माएं बन चुके हैं ना। बाबा ने कहा अपने ही पूरे परिवार को ख़त्म कर देते हैं। तो बाबा ने कहा ऐसी डर्टी दुनिया से दिल नहीं लगानी है। और लास्ट में बाबा ने पुनः रिमाइंडर दिया कि बाबा ने कहा देखो यहाँ पर है मुख्य पवित्रता, और पवित्रता के आधार पर ही विश्व की बादशाही मिलेगी। आज के वरदान में बाबा ने कहा कि सदा बाप की याद की छत्र छाया के नीचे रहो और मर्यादा की लकीर के अंदर रहो, तो माया जीत विजयी बन जाएंगे। क्योंकि बाबा ने कहा इसके अंदर आने की हिम्मत किसी की नहीं है।
ना। बाप की छत्र छाया के अंदर और मर्यादा की लकीर के अंदर अगर हम रहते हैं। बाबा ने कहा जब यहाँ से आप बाहर निकलते हो तो फिर माया अपना बनाने का कोशिश करती है, तब उसमें हिम्मत आती है। इसलिए बाबा ने कहा कि सदा स्मृति में रखो कि मैं कल्प कल्प की विजयी आत्मा हूँ। इस स्मृति से ही आप क्या बन जाएंगे? विजयी बन जाएंगे, माया जीत बन जाएंगे। और आज के स्लोगन में बाबा ने कहा कि सर्व खजानों को अपने अंदर संभालो तो संपन्नता का अनुभव करेंगे। अर्थात खजाने कौन से हैं? ज्ञान, गुण, शक्तियाँ जो बाबा ने हमको खजाने दिए हैं। जितने इन सूक्ष्म खजानों को मैं आत्मा अपने अंदर भरती चली जाती हूँ तो मैं क्या फील करूँगी? संपन्नता का, भरपूरता का। और बाबा कहते हैं कि जो खाली बर्तन होता है वो आवाज़ करता है, और जो भरपूर होता है वो आवाज़ नहीं करता है। तो और वही हमारी अचल अडोल अवस्था भी बनाता है। जो संपन्न है वो अचल अडोल भी रहता है। तो इसीलिए उसकी विधि क्या है कि बाबा से वर्तमान समय हमें जो भी खजाने मिल रहे हैं उससे अपने आप को अपने अंदर भरते रहें और अपने आप को संपन्न बनाएं। ओम शांति।